Hello student, स्वागत है आपका zone tech digital online platform पर। आज हम TWQ programme के अंडर इलेक्ट्रिकल सर्किट के Basic Circuit Law जो हमारा एक टॉपिक होता है उसको डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो हमारा टॉपिक क्या आज Basic Circuit Law. तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जो हमारा सर्किट होता है उसमें कौन सी कौन सी टर्म होती है। ठीक है, कौन सी कौन सी हम टर्मिनोलॉजी यूज़ करते हैं कि ब्रांच क्या होता है, नोड क्या होता है, जंक्शन क्या होता है, लूप क्या होता है। ठीक है, वो सब डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे कि जो हमारा Basic Circuit Law होते हैं वो कौन से होते हैं। एक तो होता है आपका किरचॉफ करंट लॉ, एक क्या होता है किरचॉफ वोल्टेज लॉ। इसका मतलब हम किसकी स्टडी करेंगे, किरचॉफ्स लॉ के। ठीक है, तो ये रहेगा आज का हमारा सेशन। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले नेटवर्क टर्मिनोलॉजी। ठीक है, आपके पास कोई इलेक्ट्रिकल सर्किट है या कोई इलेक्ट्रिकल नेटवर्क है तो आपको पता होना चाहिए कि उसमें कौन से कौन से एलिमेंट होते हैं। ठीक है, और जो नोड पॉइंट होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, और जो क्लोज लूप बनती है उसे हम क्या कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम देखो क्या क्या चीज़ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखेंगे एक्टिव एलिमेंट्स, उसके बाद देखेंगे पैसिव एलिमेंट्स। ठीक है, उसके बाद हम देखेंगे नंबर ऑफ नोड कि हमारे सर्किट में कितने आपके नोड है। उसके बाद देखेंगे नंबर ऑफ जंक्शन, इसके अंदर कितने आपके पास जंक्शन है। ठीक है, उसके बाद देखेंगे नंबर ऑफ ब्रांचेज, इसमें कितनी आपकी ब्रांचेज है। उसके बाद हम देखेंगे नंबर ऑफ लूप, आपके पास कितनी लूप है। और लास्ट में देखेंगे नंबर ऑफ मेश। ठीक है, इसमें कितने सारे आपके मेश है। तो देखो ये हमारा क्या हो गया, a simple, a simple network. हमने क्या किया, एक सिंपल नेटवर्क को कंसिडर किया। ठीक है, अब हम उसमें देख रहे हैं कि आपके पास कितने एक्टिव एलिमेंट होते हैं। तो उससे पहले हमें पता होना चाहिए कि एक्टिव एलिमेंट किसे कहते हैं, पैसिव एलिमेंट किसे कहते हैं। एक्टिव एलिमेंट वो एलिमेंट होते हैं जो क्या कर सकते हैं, हमारा जो नेटवर्क है या हमारा जो इलेक्ट्रिकल सर्किट है उसको क्या कर सकते हैं, पावर की सप्लाई कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पे आपके पास दो बैटरी लगी हुई है, ई वन और ई टू, ये दोनों क्या कर सकती है, पावर का सप्लाई कर सकती है। तो हम क्या कहेंगे, यहाँ पे हमारे पास दो एक्टिव एलिमेंट है, E one and E two, both capable to सप्लाई एनर्जी, ठीक है। बैटरी है तो बैटरी क्या कर सकती है, एनर्जी को सप्लाई कर सकती है, इसलिए हमने इसे क्या कह दिया, एक्टिव एलिमेंट्स, ठीक है। अगर वोल्टेज सोर्स लगाओ तो क्या हो जाएगा, एक्टिव एलिमेंट। अगर करंट सोर्स लगाओ वो भी क्या हो जाएगा आपका, एक्टिव एलिमेंट। अब बात करते हैं पैसिव एलिमेंट की। तो पैसिव एलिमेंट क्या होते हैं, जो एनर्जी को क्या नहीं करते, डिलीवर नहीं करते, या तो क्या करते हैं, कंज्यूम करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं, डिसिपेट करते हैं। इसके अलावा क्या कर सकते हैं, एनर्जी को स्टोर कर सकते हैं। जैसे एल होता है और सी होता है, वो क्या करते हैं, एनर्जी को स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। तो जो आर होता है, एल होता है, सी होता है, तीनों किस कैटेगरी में आते हैं, पैसिव एलिमेंट में। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो आपके तीन रजिस्टर है, R one, R two and R three, तीनों आपके क्या हो जाएंगे, पैसिव एलिमेंट्स, ठीक है। ये तो बात हो गई हमारी एक्टिव एलिमेंट और पैसिव एलिमेंट की। अब हम बात करते हैं, एक होता है आपका नोड और एक होता है जंक्शन, ठीक है। एक क्या होता है आपका नोड और एक होता है आपका जंक्शन। इन दोनों में डिफरेंस क्या है, ठीक है। तो देखो डिफरेंस क्या है, ए पॉइंट एट विच, ठीक है, नोड क्या होता है आपका, पॉइंट होता है, जंक्शन भी क्या होता है, ए पॉइंट होता है, ए पॉइंट एट विच। अब बात आती है इनकी डेफिनेशन में डिफरेंस का। डिफरेंस क्या होता है, a point at which two or more, two or more elements are joined, ठीक है। ऐसे पॉइंट जहां पे हम क्या करते हैं कि नहीं दो एलिमेंट को कनेक्ट करते हैं, दो या दो से ज्यादा, ठीक है, दो हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, पांच हो सकते हैं, मिनिमम कितने होंगे, टू। लेकिन जो आपका जंक्शन पॉइंट होता है यहाँ पे क्या होता है, मिनिमम कितने होते हैं, थ्री। तो यहाँ की डेफिनेशन हो जाएगी a point at which three or more elements, more elements are joined, ठीक है। उसे हम क्या कहेंगे, जंक्शन कहेंगे। बस मेनली फर्क क्या है यहाँ पे आपका कि यहाँ पे थ्री पॉइंट थ्री एलिमेंट्स होते हैं, यहाँ पे क्या होते हैं, टू एलिमेंट्स होते हैं। अब चलो डायग्राम पे, ये हमारा डायग्राम है। तो देखो यहाँ पे पॉइंट कितने हैं आपके पास, ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया। अगर आप देखो ए बी सी डी चारों को, तो चारों पे क्या है, कम से कम आपके दो एलिमेंट तो है, दो से ज़्यादा ही है। तो क्या कह सकते हैं कि जो आपके ए बी सी और डी, ये चारों क्या काम कर रहे हैं आपका, नोड का काम कर रहे हैं। लेकिन अब बात करते हैं जंक्शन की। तो ए नोड, ए पॉइंट देखो आपका, यहाँ पे कितने एलिमेंट कनेक्टेड है आपके, बैटरी और रजिस्टर कितने कनेक्टेड है, दो। तो ये नोड तो है पर ये जंक्शन नहीं है, ठीक है। ऐसे ही आपका जो सी है वो भी आपका नोड है पर जंक्शन नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कितने एलिमेंट है आपके, दो एलिमेंट। जंक्शन में क्या होते हैं, मिनिमम तीन एलिमेंट कनेक्टेड होने चाहिए। तो क्या हो जाएगा, बी और आपका डी क्या हो जाएगा, जंक्शन हो जाएगा, ठीक है।
तो आपका बी और डी क्या हो गया, जंक्शन हो गया। लेकिन ए और जो सी आपका वो नोड पॉइंट है, जंक्शन पॉइंट नहीं है। जब हम इलेक्ट्रिकल सर्किट पढ़ते हैं तो उसमें हम क्या यूज़ करते हैं, नोड यूज़ करते हैं, पर वो होता क्या है, जंक्शन। ठीक है, अब हम बात करते हैं ब्रांचेज की, किसमें कितनी ब्रांचेज है। तो ब्रांचेज की डेफिनेशन क्या हो जाएगी कि दो जंक्शन पॉइंट के बीच में जो एलिमेंट्स कनेक्टेड होते हैं वो क्या करते हैं, एक ब्रांच का निर्माण करते हैं। जैसे आपके एक तो ये जंक्शन पॉइंट है, एक ये जंक्शन पॉइंट है, तो इन दोनों के बीच में क्या है, एक आपकी ये ब्रांच बन जाएगी, एक आपकी, जैसे आपकी एक तो ये ब्रांच बन जाएगी। ठीक है, क्योंकि ये एलिमेंट मिलके क्या कर रहे हैं, एक ब्रांच का निर्माण कर रहे हैं। ऐसे आपकी एक आपकी ये ब्रांच बन जाएगी और एक आपकी ये वाली ब्रांच बन जाएगी। तो इसमें कितनी ब्रांचेज है, थ्री। कितनी है, थ्री। उनका अगर नाम पूछा जाए आपसे तो क्या हो जाएगा, B A D, B D और बी सी डी। पहली कौन सी होगी, बी ए डी, दूसरी बी डी, तीसरी बी सी डी। ओके, इसमें कितनी ब्रांचेज है, तीन ब्रांचेज है। अब बात करते हैं लूप और मेश में डिफरेंस क्या होता है। ठीक है, तो देखो एक होती है आपकी लूप और एक होती है मैश। अगर बात की जाए इसकी सिमिलरिटी की, तो दोनों क्या होती है, क्लोज्ड पाथ, और ये भी क्या होता है, क्लोज्ड पाथ। ठीक है, दोनों क्या होंगे, क्लोज पाथ होंगे। तो सर्किट में जितने क्लोज पाथ बनेंगे वो क्या होते हैं आपके लूप और मैश। लेकिन दोनों में फंडामेंटल डिफरेंस क्या होता है कि जो लूप होती है ना, उसमें क्या हो सकता है, can contain, can contain loop inside a loop, loop inside a loop. ठीक है, इसमें क्या हो सकता है, लूप के अंदर लूप हो सकती है, लेकिन ये क्या होती है, does not contain, does not contain inside a loop. जो आपका मैश होगा उसके अंदर कोई दूसरी लूप नहीं बन सकती। ठीक है, ये दोनों में क्या होता है, फंडामेंटल डिफरेंस होता है। आप समझते हैं कि इसका मतलब क्या है। तो देखो ये हमारा क्या था, डायग्राम था। अगर हम बात करें क्लोज पाथ की, तो देखो एक आपका ये वाला क्लोज पाथ बन रहा है, इसे मैंने नाम दे दिया वन। ठीक है, ये क्या हो गया आपकी लूप नंबर वन। ऐसे ही आपका एक ये वाला क्लोज पाथ बन रहा है, इसे मैंने नाम दे दिया टू, तो ये क्या हो गया आपका लूप नंबर टू। ठीक है, लेकिन अगर आप गौर से देखो तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक तीसरा क्लोज पाथ भी बन रहा है, वो कौन सा बन रहा है, ये वाला।
बन रहा है, इसे मैंने नाम दे दिया थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे कितनी लूप है, एक, दो और तीन। तो मैं क्या कहूँगा कि यहाँ पे हमारे पास कितनी लूप है, थ्री। वन भी आपकी लूप है, सेकंड भी आपकी लूप है और थर्ड भी आपकी लूप है। लेकिन जो मेश होता है उसकी डेफिनेशन क्या थी कि लूप के अंदर लूप नहीं हो सकती। तो जो बड़े वाली जो आपकी लूप है इसे हम लूप तो कह सकते हैं पर मेश नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि बड़े वाली लूप में क्या हो रही है, दो आपकी छोटी लूप बन रही है, ठीक है। तो जो बड़े वाली है वो मेश कैटेगरी में नहीं आएगी, वो किसमें रहेगी, लूप के अंदर। तो हम क्या कहेंगे कि सर्किट में हमारे पास सिर्फ दो मेश है, वन और टू। जो थर्ड वाला है उसे हम क्या कहेंगे, लूप कहेंगे पर मेश नहीं कहेंगे, ठीक है। तो हम क्या कह सकते हैं कि जो हमारी लूप है वो कितनी है, तीन है, और जो हमारे मेश है वो कितने हैं, दो है, ठीक है, क्योंकि मेश के अंदर कोई दूसरी लूप नहीं आती। ये हो गई हमारी बेसिक नेटवर्क टर्मिनोलॉजी, जो हम कंपोनेंट यूज़ करते हैं, जो हम नाम यूज़ करेंगे किसी सर्किट में, वो आपके पास ये रहे। एग्जाम में क्या आ सकता है, कोई सर्किट आ जाएगा, आपसे पूछेंगे इसमें कितनी लूप है या कितने मेश है या नंबर ऑफ नोड कितने हैं, नंबर ऑफ जंक्शन कितने हैं, ठीक है। तो आप आसानी से बता दोगे। अब आगे चलते हैं, आगे पढ़ते हैं हम किरचॉफ लॉ को, ठीक है। तो सबसे पहले पढ़ते हैं किसके बारे में, के सी एल, जिसकी फुल फॉर्म क्या होती है, Kirchhoff's current law, Kirchhoff's current law, ठीक है। के सी एल की फुल फॉर्म क्या हो गई, किरचॉफ्स करंट लॉ। अब बात आती है कि ये जो हमारा नियम है, जो हमारा लॉ है, वो किस पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे, it is based on, based on conservation of charge, conservation of charge, ठीक है। एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आता है कि जो आपका केसीएल होता है वो किस लॉ पे बेस्ड है, तो किस पे होता है, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। अब कंजर्वेशन ऑफ चार्ज का मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ कि आपका कोई नोड है, ठीक है, यहाँ पे आपका कोई करंट आएगा, ठीक है, वो करंट किसके कारण फ्लो होता है, फ्लो ऑफ चार्ज के कारण, तो वो यहाँ पे रुकेगा नहीं, वो क्या होगा, आगे चला जाएगा, ठीक है। तो इनकमिंग जो करंट होता है वो क्या होता है, आउटगोइंग करंट के बराबर होता है। मतलब कि जो हमारा नोड होता है ना, वहाँ पे हम चार्ज को एक्यूमुलेट नहीं कर सकते, चार्ज क्या रहता है, मूविंग रहता है, ठीक है। चार्ज को हम किसी नोड पे एक्यूमुलेट नहीं कर सकते, ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, मतलब जितना चार्ज आएगा उतना चार्ज चला जाएगा किसी नोड पे। ये हमारा क्या होता है, केसीएल का नियम। अगर इसके स्टेटमेंट की बात की जाए केसीएल की, ठीक है, तो केसीएल हमें क्या कहता है, KCL states that, states that at any node, at any node algebraic sum of current, algebraic sum of current is zero. ठीक है, हमारे पास कोई नोड है, वहाँ पे क्या हो रहा है, खूब सारे आपके पास ऐसे ब्रांचेज है। ठीक है, यहाँ से मैंने मान लिया I one current आ रहा है, यहाँ से आई टू और यहाँ से I three, और यहाँ से क्या जा रहा है आई फोर, आई फाइव और आई सिक्स। तो यहाँ पे जो टोटल करंट होगा वो कितना होगा इस नोड पे, जीरो। ये क्या होता है हमारा केसीएल का स्टेटमेंट कि किसी नोड पे जो करंट होता है वो क्या होता है, जीरो होता है। ओके, अब देखो यहाँ पे अगर कोई करंट नोड पे क्या हो रहा है, करंट आपका वहाँ से लीव कर रहा है तो उसे हम क्या मानते हैं, पॉजिटिव करंट। और अगर कोई करंट क्या कर रहा है, किसी नोड पे एंटर कर रहा है तो उसे हम क्या लेते हैं, माइनस की फॉर्म में। ठीक है, ये क्या होते हैं, सिंपल नोटेशन होते हैं जो हम यूज करते हैं। अगर नोड पे करंट आपका वहाँ से बाहर निकल रहा है तो क्या लोगे, प्लस आई, अगर वहाँ पे एंटर कर रहा है तो क्या लोगे, माइनस आई। तो अब बात करते हैं इस वाले नोड की। ये मैं नोड मान लिया ए, तो क्या लिखोगे, एट नोड ए क्या हो जाएगा, जो आपका I one है वो क्या कर रहा है, इसमें एंटर कर रहा है। ठीक है, तो क्या लिखोगे, minus I one, I two जो आपका वो क्या कर रहा है, एंटर कर रहा है, तो क्या हो जाएगा, minus I two, I three भी क्या कर रहा है, इसमें एंटर कर रहा है, तो क्या हो जाएगा, माइनस I three. लेकिन जो आई फोर है वो क्या कर रहा है, इससे लीव कर रहा है, बाहर निकल रहा है, तो क्या लिखोगे, प्लस का आई फोर, आई फाइव क्या कर रहा है, इसे बाहर निकल रहा है, तो क्या लिखोगे, प्लस का आई फाइव, और आई सिक्स भी क्या लिखोगे, प्लस का I six equal to zero. ठीक है, तो हमें ये स्टेटमेंट मिल गया। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं जो माइनस की टर्म है उनको उस साइड ले जाऊंगा। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, I one plus I two plus I three equal to I four plus I five plus I six. तो यहाँ से केसीएल का दूसरा स्टेटमेंट आ सकता है कि जो I one, I two, I three है वो क्या है, इस नोड पे क्या हो रहे हैं, आने वाले करंट है, मतलब इनकमिंग करंट है। तो मैं क्या लिखूंगा, sum of incoming current equal to sum of outgoing current, sum of outgoing current. ये क्या हो गया आपका केसीएल का स्टेटमेंट हो गया। ठीक है, तो केसीएल की full form Kirchhoff current law किस पे बेस्ड है, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, क्योंकि किसी नोड पे ये चार्ज का एक्यूमुलेशन नहीं करता और किसी नोड पे करंट का क्या होता है, मान कितना होता है, जीरो होता है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा केसीएल। नेक्स्ट अब पढ़ते हैं केवीएल। तो केवीएल क्या होता है हमारा, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ। ये तो क्या हो गई इसकी फुल फॉर्म हो गई, ठीक है। सेकंड, ये किस पे बेस्ड है, तो क्या लिखोगे, based on conservation of energy, conservation of energy, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि आपका जो सर्किट है उसमें क्या होंगे, एक्टिव एलिमेंट भी होंगे, पैसिव एलिमेंट भी होंगे। तो एक्टिव एलिमेंट क्या करेंगे, अपनी एनर्जी पैसिव एलिमेंट को क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में क्या हो रही है, एनर्जी आपकी ट्रांसफर हो रही है। और जो पैसिव एलिमेंट होंगे वो क्या करेंगे, उसको एज ए हीटिंग यूज कर लेंगे। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एनर्जी एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज हो रही है, ठीक है। उसे हम क्या कहते हैं, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। अब अगर बात की जाए, हमारे पास कोई बैटरी है, ठीक है, इसमें क्या हो सकता है, करंट आपका ऐसे फ्लो हो सकता है या ऐसे फ्लो हो सकता है, ठीक है। जो आपका करंट है वो माइनस से प्लस जा सकता है या प्लस से माइनस जा सकता है। अगर माइनस से प्लस जाएगा तो क्या हो रहा है यहाँ पे, वोल्टेज राइज, जिसे हम क्या लेते हैं, नेगेटिव। अगर हमारा क्या होगा, वोल्टेज राइज होगा तो हम इसे क्या लेंगे, नेगेटिव वोल्टेज की फॉर्म में लिखेंगे, ठीक है। और अगर हमारे पास क्या हो रहा है, प्लस से माइनस, तो हम क्या लिखेंगे, वोल्टेज ड्रॉप, उसे हम क्या लिखेंगे, प्लस की फॉर्म में लिखेंगे, ठीक है। और अगर यहाँ पे क्या होता, रेजिस्टर होता, तो उसमें करंट चाहे ऐसे फ्लो चाहे ऐसे फ्लो, दोनों केस में क्या लेते हैं, वोल्टेज ड्रॉप, और वो क्या लेते हैं, पॉजिटिव, ठीक है। तो जो हमारा किरचॉफ वोल्टेज लॉ होता है वो क्या कहता है, KVL states that in any closed loop, in any closed loop the algebraic sum of voltage, the algebraic sum of voltage is zero, ठीक है। तो क्या कह सकते हैं कि जो हमारा केवीएल होता है वो क्या कहता है कि हमारे पास कोई लूप है, उसमें जो टोटल वोल्टेज होगी वो क्या होती है, जीरो होती है। अगर हम इसको लिखना चाहें तो कैसे लिखेंगे, summation V equal to zero, I equal to one to N. ये क्या होता है, हमारा केवीएल का नोटेशन होता है, ठीक है। जैसे ये मैंने मान लिया यहाँ पे हमारी कोई बैटरी है ई वोल्ट की, और इसके साथ क्या लगे हुए हैं, दो रेजिस्टर लगे हुए हैं आपके, एक आर वन है एक are to है। ये प्लस माइनस we one, ये प्लस माइनस we to, इसमें I current क्या हो रहा है, फ्लो हो रहा है, ठीक है। अगर मुझे यहाँ पे क्या लगाना हो, इस मेश में क्या लगाना है, मुझे केवीएल अप्लाई करना है, तो कैसे करूँगा, अप्लाई केवीएल। ये हमारा क्या है, एक क्लोज लूप है, तो कैसे हो जाएगा, माइनस ई, क्योंकि करंट देखो यहाँ पे इस तरह से फ्लो हो रहा है, माइनस से प्लस, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, वोल्टेज का राइज हो रहा है, जिसे हम क्या लिखते हैं, माइनस ई प्लस। यहाँ पे क्या हो रहा है, वोल्टेज का ड्रॉप, और यहाँ पे क्या हो रहा है, वोल्टेज का ड्रॉप। तो यहाँ से हमें क्या मिल गया, E equal to V one plus V two. तो हम क्या लिख सकते हैं, sum of voltage rise equal to sum of voltage drop. ये भी क्या हो गया आपका केवीएल का स्टेटमेंट हो गया। ठीक है, तो ये होता है आपका केवीएल। तो हमने क्या पढ़ लिया, केसीएल पढ़ लिया, केवीएल पढ़ लिया। अब करते हैं क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि ऑल, यहाँ पे क्या है, Khalistan are the loops but all loops are not mesh. ठीक है, तो हमने क्या देखा था, हमने देखा था कि लूप होती है एक तो, और एक क्या होती है, मैश होती है। तो जो हमारा सर्किट था उसमें कितनी लूप थी, तीन लूप थी, और मैश कितनी थी हमारे पास, दो मैश थी। ठीक है, तो हम क्या कह सकते हैं कि जो आपकी मैश होती है वो लूप होती है, लेकिन जो सारी लूप होती है वो सारी मैश नहीं हो सकती। कहने का मतलब कि जो वन और टू आपकी क्या थी, मैश थी। ठीक है, वो क्या थी, लूप का पार्ट थी। तो हम क्या लिख सकते हैं कि जितनी भी आपकी मैश होती है वो क्या होती है, लूप होती है। लेकिन जो आपकी सारी लूप होती है, क्योंकि लूप कितनी थी, तीन थी, थर्ड वाली जो थी आपकी, थर्ड वाली वो क्या थी आपकी, लूप तो थी पर मैश नहीं थी। तो हम क्या कह सकते हैं कि ऑल मैशेज, जितनी भी आपकी मैश है वो क्या है, लूप है, लेकिन जो आपकी सारी लूप है ना वो मैश नहीं होती, क्योंकि थर्ड वाली जो लूप है वो आपकी, उसे हम मैश नहीं कर सकते। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। जो मैश होती है वो ऑब्वियसली लूप होगी, पर जो सारी लूप है वो मैश नहीं हो सकती। उसमें से कुछ क्या होती है, मैश होती है, और कौन सी वाली होती है, जिनके अंदर कोई अंदर से लूप ना हो। सेकंड आपको पूछ रखा है कि which of the following electrical parameter Kirchhoff law से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो दो लॉ होते हैं हमारे किरचॉफ के, एक किरचॉफ वोल्टेज लॉ, एक किरचॉफ करंट लॉ। तो क्या कर सकते हैं, वोल्टेज को मेजर कर सकते हैं, करंट को। तो क्या हो जाएगा, बोथ ए एंड सी। अगर आपको रेजिस्टेंस को मेजर करना हो तो क्या करेंगे, ohm's law को यूज करेंगे। ठीक है, तो क्या हो सकता है, किरचॉफ नियम से हम वोल्टेज और करंट को मेजर कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपका कि Kirchhoff current law is based on. तो किरचॉफ करंट लॉ क्या कहता था कि ये किस पे फॉलो करता है, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज पे। मतलब जो हमारा नोड होगा उस पे करंट क्या होगा, जीरो होगा, और वहाँ पे कोई भी चार्ज एक्यूमुलेट नहीं होगा। तो ठीक है, तो देखो second option, charge can not be accumulated at a node. तो ये क्या था, किरचॉफ करंट लॉ का स्टेटमेंट था कि ये क्या करता है, चार्ज को एक्यूमुलेट नहीं करता, चार्ज क्या रहता है, कंटिन्यूसली फ्लो करता रहता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछा आपसे कि हमें बताना है कि algebraic sum of voltage around any closed path. तो केवीएल हमें क्या कहता है कि जो क्लोज्ड पाथ होता है उसमें जो वोल्टेज होती है टोटल वो कितनी होती है, जीरो होती है, ठीक है, या sum of voltage drop equal to sum of voltage rise, ठीक है। ये दो स्टेटमेंट थे हमारे केवीएल के। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, आपको आई की वैल्यू निकालनी है। ओके, तो देखो यहाँ पे क्या है, तीन एम्पियर चार एम्पियर करंट आ रहा है और ये मैंने करंट मान लिया जाता हुआ, तो ये हमारा नोड क्या हो गया, ए। इस करंट को मैंने मान लिया आई ए, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, एट नोड ए क्या करोगे आप, अप्लाई केसीएल। केसीएल में क्या कहता है, आने वाला करंट, आने वाला करंट कितना है, तीन प्लस चार, और जाने वाला करंट कितना है आपके पास, आई ए। तो जो आई ए की वैल्यू कितनी आ गई, सेवन एम्पियर। ओके, अब बात करते हैं नोड बी की। ये हमारा क्या हो गया, नोड बी। तो अब क्या करेंगे, केसीएल एट नोड बी। यहाँ पे अगर नोड अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, आने वाला करंट, इनकमिंग करंट कितना है आपके पास, आई ए करंट आ रहा है और तीन एम्पियर करंट आ रहा है। जाने वाला कितना है आपके पास, आई। आई ए की वैल्यू कितनी है, सेवन, ये कितना हो गया थ्री इक्वल टू आई। तो जो आई की वैल्यू कितनी आ गई, टेन एम्पियर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, टेन एम्पियर, ठीक है। तो केसीएल में क्या करना होता है, आपको नोड लेने होते हैं, उनमें क्या करना होता है, sum of incoming current equal to sum of outgoing current. इस तरह से आप किसी भी क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा केसीएल से क्वेश्चन। इसी के साथ हमारा Basic Circuit Law खत्म होता है। Thank you.